जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey, faculty of GK. और आज के सेशन में हम मिनिस्ट्री ऑफ Defence के एक मेगा मल्टीपल Defence डील के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने थर्टीएथ मार्च 2023 को इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए एक काफी बड़ी डील आपकी की है, जिसकी टोटल वर्थ 36,400 crore रुपीस की है। तो आज के सेशन में हम ये देखेंगे कि ये जो आपके लगभग साढ़े छत्तीस हजार करोड़ रुपए के लागत से Defence इक्विपमेंट्स खरीदे जाएंगे वो क्या हैं और इनको कौन सी कंपनियां बनाएंगी, ये आपके एफडीआई के प्रोसेस से हो रही हैं या फिर मेक इन इंडिया के। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। तो देखिए, भारत सरकार के आत्मनिर्भर भारत के सपने को बढ़ाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने हाल ही में 36,400 crore रुपीस की आपकी Defence Deals की हैं। इसमें आपका कोई एक इक्विपमेंट नहीं बल्कि मल्टीपल आपके इक्विपमेंट्स हमारे आर्म फोर्सेस के लिए शामिल हैं, जिससे कि हमारी भारतीय थल सेना, नौसेना और वायुसेना को काफी ताकत मिलेगी और वो आपके मॉडर्नाइज फोर्सेस जल्द से जल्द आपकी बनती चली जाएंगी। जितने भी आपकी डील्स हुई हैं वो मल्टीपल्स आपके Defence पार्टनर्स को दी गई हैं। अगर हम बात कर लें Akash air defence missile system की, तो इनके टोटल 2 regiments को आपका सप्लाई किया जाना है और Akash defence air missile system जो है उसका अपग्रेडेड वर्जन अब हमारी Bharat Dynamics Limited, जिसको हम बीडीएल कहा करते हैं, उनके द्वारा बनाया जाएगा। Akash air defence missile system का यूज Army और एयरफोर्स दोनों किया करती हैं। आपने उसको जो है 26 जनवरी के रिपब्लिक डे परेड में आपको जरूर देखा होगा। और इस प्रकार से तीसरी और चौथी जो रेजिमेंट है इस मिसाइल Defence सिस्टम की, उसको बीडीएल टोटल 6000 crore रुपीस के लागत से बनाने जा रही है। तो देखिए, इसके अलावा अगर हम बात करें 9100 crore रुपीस की डील तो आपका आकाश वेपन सिस्टम को चली गई। इसके अलावा Indian Army को 12 नए वेपन लोकेटिंग रडार, जिसको हम स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार कहा करते हैं, वो भी अब मिलेंगे, क्योंकि पिछले साल मैंने आपको पढ़ाया था कि Indian Army ने टोटल 12 नए स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार का आपका एक, अ, प्रस्ताव रखा था Defence Ministry के सामने। अब उसको मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने अपनी अप्रूवल दे दी है। तो देखिए, तीसरे और चौथा तो रेजिमेंट हमारी Akash air defence का आएगा ही, साथ ही साथ इस आपके Defence सिस्टम में सैटेलाइट्स, रडार्स की उपयोगिता रहती है, जिसको लगभग 9000 करोड़ रुपीस की डील से आपका किया जा रहा है। वहीं अगर हम बात कर लें स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार की, तो इसका जो आपका प्लेन वर्जन है, दो वर्जन आते हैं, एक आपका माउंटेन वर्जन, एक आपका प्लेन वर्जन, जिसको हम अपने समतल इलाकों पर आपका रखेंगे। तो लगभग 1000 यानी कि 990 करोड़ रुपीस की डील आपकी की गई है और इसको मेक इन इंडिया कैटेगरी के तहत भारत में ही भारतीय कंपनियों के द्वारा बनाया जाएगा। स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार को डीआरडीओ ने ही डिजाइन और डेवलप किया है। अब इनकी मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस Bharat Dynamics Limited के द्वारा आपका किया जाएगा। ये किसी भी आपके ऑपरेशनल टास्क को कैरी करने में पूरी तरीके से सक्षम है और दुश्मन का कहीं भी कोई भी आर्म इक्विपमेंट रहता है उसको डिटेक्ट करने की responsibility W L R Swathi radar के पास आपका रहा करता है। और आने वाले दो सालों में यानी कि नेक्स्ट ट्वेंटी फोर्थ मंथ्स में इनका आपका इंडक्शन कंप्लीट कर लिया जाएगा और बारह नए ये वेपन लोकेटिंग रडार स्वाति हमारे Indian Army को दे दिए जाएंगे। अब इन दोनों के बाद अगर हम तीसरा कॉन्टैक्ट देखें तो उसका नाम है next generation offshore patrol vessel. Offshore patrol vessel को हम शॉर्ट फॉर्म में ओपीवी आपका कहा करते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने इंडियन shipyards कंपनीज के साथ nineteen, nineteen thousand six hundred rupees की डील आपकी की है। ग्यारह नए नेक्स्ट जनरेशन ओपीवीज वेसल और छह नए Next Generation Missile वेसल के लिए। और थर्टी फर्स्ट मार्च को हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी ट्वीट आया और उन्होंने कहा कि this will strengthen the Indian Navy and add momentum to our aim of Aatmanirbhar. तो देखिए आगे जो फ्यूचरिस्टिक हमारी जो सेना होने वाली है वो भारतीय नौसेना ही रहेगी, क्योंकि आप सभी जान रहे हो कि इंडो पैसिफिक ओशियन पर अगर हमें प्रभुत्व स्थापित करना है तो हमें Indian Navy को और भी शक्तिशाली बनाना होगा और इसलिए ये ग्यारह नए next generation offshore patrol vessel by Indian category के तहत बनाए जाएंगे और इनका जो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ Defence के द्वारा उसको जीएसएल और garden reach ship builders engineers को दिया गया है। तो ये दोनों ही कंपनियां आपके ninety seven, ninety seven hundred eighty one crore rupees की लागत से इस टाइप की शिप्स आपकी बनाएंगी, जिससे कि हमारी Indian Navy आपके मल्टी डोमेन प्रोसेस में अपना पेट्रोलिंग कर पाए। और इनका जो इंडक्शन रहेगा वो सितंबर 2026 तक आपका पूरा कर लिया जाएगा। तो प्रोसीजर इमरजेंसी प्रोसीजर के तहत फास्ट ट्रैक काम चल रहा है और आने वाले आपके विगत तीन सालों में इनका काम भी पूरा कर लिया जाएगा। वहीं बात कर लेते हैं Next Generation Missile वेसल्स की, जिसको हम एन जी कहा करते हैं। तो टोटल छह नए Next Generation Missile Vessels आपके बनाए जाएंगे और इसका कॉन्ट्रैक्ट रक्षा मंत्रालय के द्वारा कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड, जो कि भारत की ही कंपनी है, इसको दिया जा रहा है। और टोटल छह नए Next Generation Missile Vessels को बनाने में जो कॉस्ट आ रही है वो है 9805 crore रुपीस, यानी कि 9805 crore रुपीस की लागत से छह नए Next Generation के मिसाइल वेसल्स बनाए जाएंगे और इनका काम मार्च 2027 तक पूरा कर लिया जाएगा। तो देखिए, अगर हम बात करें सीएसएल की, तो सीएसएल ने तो अभी आपका आईएनएस विक्रांत भारत का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया था और अब जो है Next Generation Missile वेसल भी आपका बनाएंगी और 2027 तक की इसकी डेडलाइन आपकी रखी गई है। जो हमारा नेक्स्ट इवेंट है, आपका इक्विपमेंट है, उसका नाम है Lynx-U2 सिस्टम। वैसे तो लाइनेक्स आपने कंप्यूटर में सुना होगा, लेकिन उसी तरीके से एक ये टेक्नोलॉजी है जिसका कॉन्ट्रैक्ट मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने आपके Bharat Electronics Limited को दिया है, जहां पर आपके टोटल तेरह प्रोक्योरमेंट आपके Lynx-U2 fire control system के किए जाएंगे। अब ये होते क्या हैं, तो देखिए ये एक प्रकार का Fire Control System होता है जो कि हमारे जो शिप्स होते हैं उन पर लगा रहता है, जो कि एक ही समय पर कई आपके टारगेट्स को ट्रैक और एंगेज कर सकते हैं। और इसमें बेसिकली आपका ट्रैकिंग सिस्टम के साथ ही साथ naval gun fire control system आपका रहता है, जिसको अभी आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो। और इनका जो रेट ऑफ फायर रहता है काफी तेज रहता है कि ये लगभग दो तीन किलोमीटर दूर किसी भी वेसल को अपना निशाना बना सकती हैं। तो इन पर भी आपकी डील की गई है और ये सभी हमारे भारतीय नौसेना में शामिल किए जाएंगे। इनका निर्माण कार्य जीआरएसई और जीएसएल के द्वारा करवाया जाएगा और ये सभी हमारे फोर्थ जनरेशन के अत्याधुनिक इंडिजीनियस सिस्टम रहेंगे, जहां पर हमारे फोर्सेस को काफी बल मिलेगा। तो चाहे आपका Akash missile air defence system हो, स्वाति वेपन लोकेटिंग राडार हो, new generation offshore patrol vessel, new generation missile vessels या फिर Lynx-U2 सिस्टम है, तो इन सभी की जो टोटल कॉस्ट आपकी आ रही है वो 36,400 crore रुपीस की है और इसको मंजूरी, मंजूरी आपके minister of ministry of Defence ने दे दी है। और इसके तहत हमारे भारत को Aatmanirbharta के क्षेत्र में, Defence के क्षेत्र में और भी गति मिल पाएगी। आप सभी Defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू मास्टर ऑनलाइन कोर्स को आज ही ज्वाइन करें। कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। These are the written as well as S S B interview online courses, जो कि एस एस बी इंटरव्यू प्रोग्राम आपका चलाया जा रहा है। और वॉर टेन कोड का ज़रूर यूज़ करें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक Defence एस्पिरेंट हैं और एसएसबी इंटरव्यू, एनडीए, सीडीएस, एफकैट जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।